यहां पर भी छोटे तोतों की प्रजाथियां मकाव पैरट के साथा पहुची हैं। यह मिट्टी इनके लिए सोना है। ऐसा माना जाता है कि जब ये तोते फलों के साथ साथ कुछ जहरीले फलों को भी खा लेते हैं। तब ये इस मिट्टी को खा कर जहर के असर को खत्म कर देते हैं। ये लाल मिट्टी इन तोतों की पाचन शक्ती को मजबूत कर देती हैं और ये इस मिट्टी को बड़े ही चाव सिखाते हैं फिलहाल तो ये जंगल व्यस्त है इनकी चीक चिलाहट से जैसे ही ये स्थान भोजन की कमी से जूज रहा होगा या प्रियाप्ट भोजन नहीं मिल पाएगा तब ये पक्षी इस स्थान को छोड़ कर ऐसी जगा चले जाएंगे जहां फिर से ये तोते अपना पेट भर सकें जंगल का यह संतुलन हर जीव को स्वस्त रखता है जैसे मनुष्य के हाथ में दिखाई देने वाली रेखाओं का पैटन अलग होता है वैसे ही मकाव पैरट के कलर्स का पैटन एक दूसरे से अलग होता है मकाव पैरट कई रंगों का मिकसर होता है इनके शरीर में दिखाई देने वाले विभिन रंग इनको और अधेक सुन्दर बनाते हैं ये मोर के समान ही सबसे खुबसूरत पक्षी है और सभी पक्षी प्रजातियों में से मकाव पैरट के सबसे बड़ी खास्यत है कि ये अपना भोजन सीधा मुझे नहीं उठाते हैं बलकि अपने पैरों का प्रयोग करके किसी भी खाने की वस्तू को अपने पाउं से उठात है